हेलो बच्चों, नमस्कार। Yes, again Radhika Miss. तो बच्चों कोखजाया आज एक ही दिन में पूरे जितने भी प्रीवियस चैप्टर है सब पढ़ाने हैं, because बच्चे बहुत वेट कर लिए ट्वेल्थ के, अभी ऑलमोस्ट अगस्त आ गया है। तो ओके, मैंने दो तो पढ़ा दिए आपको लास्ट के, जो निराला भाई और हाँ सच हम नहीं सच तुम नहीं, तो यूनिट टेस्ट और सेमेस्टर में आपको आ जाएगा। बट कोखजाया, कोखजाया ये भी चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है और इसके मूल लेखक है श्याम दरिहरे, उसको ट्रांसलेट किया है बैद्यनाथ झा ने। तो लेखक परिचय, ये हमारे पारिवारिक रिश्ते के बारे में ये कथा है कि हमारी जो भारतीय संस्कृति बच्चों किस नाम से ज़्यादा फेमस थी, मतलब किसके लिए संस्कृति हमारी ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो आदरातिथ्य और हमारे रिलेशंस, मतलब हमारे जो पारिवारिक संबंध है या तो रिश्ते है उसके लिए थी। तो वही रिश्ते आज आप भी आप आप ही लोग देख लीजिए, जैसे हम लोग बड़ी बड़ी सिटीज़ में रहते हैं, सिर्फ हस्बैंड वाइफ और दो बच्चे, दादा दादी पता नहीं गांव में हैं या कहीं पे है और ऐसी बुरी हालत में रहते हैं। कभी कभी उनको वृद्धा वृद्धाश्रम भी छोड़ना पड़ता है, या तो बच्चे रहते हैं इंडिया के बाहर, भारत के बाहर रहते हैं और माँ बाप यहाँ पे रहते हैं, ऐसी स्थिति आ गई है। तो जो हमारी संस्कृति है वो पूरी यहाँ पे रसातल में जा रही है, तो उसके लिए ही ये कुछ हमारा पूरा आज का चैप्टर बेस है। अ वेरी इंटरेस्टिंग है, बहुत अच्छे से सुनना है आपको और अंडरस्टैंड करना है। श्याम दरिहरे जी का जन्म 19 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को बिहार के मधुबनी जिले में हुआ। आप मैथिली भाषा के चर्चित रचनाकार माने जाते हैं। मैथिली भाषा में कहानी, उपन्यास तथा कविता में आपने अपनी लेखनी का श्रेष्ठत्व सिद्ध किया है। आपने कनुप्रिया काव्य का मैथिली भाषा में अनुवाद किया है। यहाँ हिंदी के साथ साथ बहुत सारी मैथिली भाषा थी, फिर पुरानी हिंदी है, फिर आ, आ, बोली भाषा अलग होती है, तो बहुत सारी हिंदी में भी टाइप्स है। उसमें मैथिली भाषा में कनुप्रिया जो मैंने आपको पढ़ाया है ऑलरेडी, तो कनुप्रिया को इन्होंने मैथिली भाषा में ट्रांसलेट किया है। आपकी समग्र रचनाएं भारतीय संस्कृति में आधुनिक आधुनिक भावबोध का परिभाषित करती है। परिणाम परिणामतः आपकी रचनाएं पुरानी और नई पीढ़ी के बीच सेतु का कार्य करती है। आपका समस्त साहित्य मैथिली भाषा में रचित है तथा संप्रेष संप्रेषणीयता की दृष्टि से भाव एवं बोधगम्य है। आपकी सहज और सरल मैथिली भाषा पाठकों के मन पर दूर तक प्रभाव छोड़ जाती है। प्रस्तुत कहानी का हिंदी में अनुवाद बैद्यनाथ झा ने किया है। आपकी प्रमुख कृतियाँ घूरी आऊ मान्या, जगत सब सपना, न जायते म्रियते वा उपन्यास है, सरिसों में भूत, रक्त संबंध कथा संग्रह, गंगा नहाना बाकी है, मन का तोरण द्वार सजा है कविता संग्रह आदि। विधा परिचय, अनुद अनुदित साहित्य का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। अनुद अनुदित अनुदित मतलब यहाँ पे जो एक ये रहता है, सिचुएटेड रहता है, उसको कहते हैं अनुदित। अनुदित कहानी विधा में जीवन के किसी एक अंश अथवा प्रसंग का चित्रण मिलता है। ये कहानियाँ प्रारंभ से ही सामाजिक बोध को व्यक्त करती है। समाज के बदलते मूल्यों एवं विचार तथा दर्शन ने सामाजिक कहानियों को प्रभावित किया है। पाठ परिचय। वर्तमान मानव समाज के केंद्र में धन, विलासिता, सुख सुविधा को स्थान प्राप्त हो चुका है। पारिवारिक व्यवस्था में भी बहुत बड़ा बदलाव आ गया है। पैसे न रिश्ते रिश्तों का रूप धारण कर लिया है। पैसे बहुत बड़े हो गए आजकल, और और तो रिश्ते निरर्थक होते जा रहे हैं। यही कारण है कि दिलीप अपने पिता की मृत्यु के पश्चात माँ पिता को घर बेचकर सारा पैसा अपने नाम कर लेता है और अपनी माँ को अपने साथ विदेश ले जाने के बदले हवाई अड्डे पर निराधार हालत में छोड़ जाता है। ये तो बहुत डेंजर है। मैंने तो मतलब कि आपको बताया था कि वृद्धाश्रम में छोड़ते हैं, बट ये तो एयरपोर्ट पे ही छोड़ के भाग गया। माँ जो एक आईईएस अधिकारी की पत्नी है, वृद्धाश्रम में रहने को अभिशप्त हो जाती है। मतलब और नो ऑप्शन है उनके पास, वही जाना पड़ता है। शायद यही नियति है आज के वृद्धों की। लेखक के अनुसार मनुष्य की इस प्रवृत्ति को बदलना होगा और रिश्तों को सार्थकता प्रदान करनी होगी। अभी देखिए, वृद्धाश्रम में प्रबंधक का फ़ोन कॉल सुनकर मैं अवाक रह गया। अवाक रहेगा मतलब आश्चर्य रह गया, शौक हो गया। प्रबंधक मतलब वहाँ पे जो काम करते हैं, व्यवस्थापक है, उनका फ़ोन। मौसी इस तरह अचानक संसार से चली जाएगी इसका अनुमान नहीं था। ऑफिस से अनुमति लेकर तुरंत विदा हो गया। संग में पत्नी और चार सहकर्मी भी थे। मन बहुत दुखी हो रहा था। ओह, भगवान भी कैसी कैसी परिस्थितियों में लोगों को डालते हैं। गाड़ी में बैठे बैठे मुझे उस दिन की याद हो गई जब मैं पहली बार वृद्धाश्रम में मौसी से मिलने आया था। पूछते पूछते जब मैं वृद्धाश्रम पहुंचा तो दो दिन डूबने को दो दिन डूबने को था। शहर से कुछ हटकर बना वृद्धाश्रम का साधारण सा घर देखकर आश्चर्य लगा कि भारत सरकार के पूर्व वित्त सचिव की विधवा इस वृद्धाश्रम में किस प्रकार गुजारा कर रही होगी। Who is she? Bharat के एक्स पूर्व वित्त सचिव मतलब आईएएस की पत्नी जो है ऐसे साधारण वृद्धाश्रम में रह रही है। संपूर्ण जीवन बड़ी बड़ी कोठियों बंगलों में रहने वाली मौसी अंतिम समय में शहर से दूर दस बीस अनजान बूढ़ी अनाथ महिलाओं के साथ किस प्रकार रहती होगी, ऐसी ज़िंदगी की तो कल्पना तक नहीं कर रही होगी, मैंने सोचा था। सामने एक बोर्ड लगा था जिस पर अंग्रेजी में लिखा था, मातेश्वरी महिला वृद्धाश्रम। दीवार पर एक स्विच लगा हुआ दिखा, उसको दबाने से लगा कि अंदर कोई घंटी घनघना उठी। कुछ ही पलों के बाद फाटक का छोटा सा भाग खिसकाकर एक व्यक्ति ने पूछा, क्या बात है श्रीमान? मुझे मिसेज गंगा मिश्र जी से मिलना है। मैंने कहा, आपका नाम? तो उन्होंने बोला, आपका नाम रघुनाथन चौधरी।
ठीक है, आप यही प्रतीक्षा कीजिए, मैं उनसे पूछ लेता हूँ कि वे आपसे मिलना चाहती है या नहीं। यह कहकर उस व्यक्ति ने फाटक फिर से बंद कर लिया। लगभग दस मिनट तक मैं कार में बैठा प्रतीक्षा करता रहा। तब जाकर वह गेट खुला और कार सहित अंदर दाखिल हुआ। बाहर से बहुत छोटा दिखने वाला यह वृद्धाश्रम अंदर से काफ़ी बड़ा था। मन में संतोष हुआ, मतलब आनंद हुआ कि मौसी अनजान लोगों के बीच तो अवश्य पड़ गई है, परंतु व्यवस्था बुरी नहीं है। कार पार्क करने के बाद उस व्यक्ति के साथ विदा हुआ। मिसेज गंगा मिश्र जिस दिन से यहाँ आई है तब से आप प्रथम व्यक्ति है जिनसे उन्होंने मिलना स्वीकार किया है। वह व्यक्ति चलते चलते कहने लगा, कैसे कैसे लोग कई कई दिनों तक आकर गिड़गिड़ाते रहे और लौट गए, परंतु मैडम टस से मस नहीं हुई। अभी जब मैंने आपका नाम कहा तो वे रोने लगी। मैं प्रतीक्षा करता खड़ा था। थोड़ी देर बाद आंसू पोंछकर बोली, बुला लाइए। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। वे आपकी कौन होगी? फिर उसी ने पूछा, मौसी। तो उन्होंने क्वेश्चन पूछना स्टार्ट किया, मौसी थी। आप लोग क्या बहुत बड़े लोग हैं, बड़े लोगों की माएँ वृद्धाश्रम में ही अपना जीवन गुजारती है। मैंने दुख से प्रतिप्रश्न किया। आजकल बड़े लोग ही अपने माँ बाप को अंतिम समय में वृद्धाश्रम भेजने लगे हैं, उनके पास समय ही नहीं होता अपने माँ बाप के लिए। वह फिर कहने लगा, गरीब घर के तो बूढ़े तो कष्ट और अपमान सहकर भी बच्चों के साथ ही रहने के अभिशप्त है, उनकी पहुंच इस तरह वृद्धाश्रम तक कहाँ है। मैंने फिर चुप रहना ही उचित समझा। वह व्यक्ति मुझे बाग के छोर पर अकेली बैठी एक महिला की ओर संकेत कर वापस चला गया। मैं वहां जाकर मौसी को देख अति दुखी हुआ। कुछ महीने पूर्व ही मौसी को बुलंदी पर देखकर गया था, लेकिन अभी मौसी एकदम लस्त पस्त लग रही थी। बेटे के विश्वासघात और अपनी इस दुर्दशा पर व्यथित हो गई थी। मैंने प्रणाम किया तो उसने मेरा माथा सहला दिया, लेकिन मुंह से कुछ नहीं बोली। मौसी को इस परिस्थिति में देखकर मैं सिर झुकाकर रोने लगा। मेरी मौसी प्रतिभावान और प्रसिद्ध आईएएस अधिकारी की पत्नी थी। मौसा एक से एक बड़े पद पर रहकर भारत सरकार के वित्त सचिव के पद से रिटायर हुए थे। फिर भी मौसी को कभी अपने पति के पद पर और पावर का घमंड नहीं हुआ। वह सबके काम आई और आज उनका कोई नहीं, अपना बेटा ही। जब बहुत देर तक हम दोनों रोते रहे, फिर मौसी ने ही साहस किया और मुझसे भी चुप कराया। उसके बाद मौसी ने पहली बार सारी घटना मुझे विस्तार पूर्वक बतलाई। मैं किसी से नहीं मिली। तुम्हारा मौसेरा भाई, मौसी का बेटा दिलीप भी मिलने की माफ़ी मांग मांगने पहुंचा था, परंतु मैं उससे मिली नहीं। अब मेरा शव ही इस गेट से बाहर जाएगा। तुम्हें जब कभी समय मिले यही आकर मिलते रहना, कभी कभी अपनी पत्नी को भी लाना। अब जाओ, बहुत विलम्ब हो गया। गाड़ी में बैठते ही रघुनाथ अतीत में पहुंच गया। मेरी माँ मिलकर दो बहनें थी, दो ही बहनें थी वो। मेरा कोई मामा नहीं था। मेरी माँ बड़ी थी। मेरे नाना एक खाते पीते किसान थे। उन्होंने अपनी दोनों बेटियों का विवाह कॉलेज में पढ़ते दो विद्यार्थियों से ही कुछ साल के अंतराल पर किया था। मेरे पिताजी बीए करने के बाद अपने गांव में खेती बाड़ी संभालने लगे थे। मौसा पढ़ने में प्रतिभाशाली थे। वे अंततः आईएएस की प्रतियोगिता परीक्षा में सफल हो गए। मौसा जब गुजरात में जिलाधिकारी थे तो नाना का देहांत हुआ था। नानी ये पहली जा पहले ही जा चुकी थी। नाना का श्राद्ध बहुत बड़ा हुआ था। श्राद्ध का पूरा खर्चा मौसी ने किया था। मेरी माँ की उसने एक नहीं सुनी थी। नाना की संपत्ति का अपना हिस्सा भी मौसी ने मेरी माँ को लिखकर सौंप दिया था। देखो बेचारी आज कहाँ पे है, जिन्होंने अपने पापा का जो श्राद्ध है बहुत धूमधाम से किया था। धूमधाम से नहीं बोलते हैं, मतलब बहुत यहाँ पे लिखा है कि बहुत बड़ा हुआ था, उन्होंने बड़ा किया था, मतलब ऐसा कुछ नहीं रखा था। पूरे गांव को उन्होंने शायद खाने वाने पे बुलाया होगा। और जो अपने मैके से जो संपत्ति था तो उसने उसने पूरी अपनी बड़ी बहन के नाम पे उन्होंने किया था, क्योंकि वो सोचती थी कि मेरा तो सब कुछ अच्छा है। कुछ दिनों के बाद मेरे पिताजी नाना के ही गांव में आकर बस गए। अब हम लोग गांव गांव नाना का गांव ही है, इसलिए मौसी ने संबंध कुछ अधिक ही गाढ़ा है। मेरी पढ़ाई लिखाई में भी मौसी का ही योगदान है। मौसी का बेटा दिलीप हमसे आठ बरस छोटा था। वह अपने माँ बाप की इकलौती संतान था। वह पढ़ने में मौसा की तरह ही काफ़ी प्रतिभावान था। मैं पढ़ लिख कर नौकरी करने लगा। मौसी से भेंट मुलाकात कम हो गई। दिलीप का एडमिशन जब एम्स में हुआ था तो मौसा की पोस्टिंग दिल्ली में ही थी। उससे मेडिकल की पढ़ाई भी पूरी ऐश और आराम के साथ ही की थी। आगे की पढ़ाई के लिए वह लंदन चला गया। एक बार जो वह लंदन गया तो फिर वह वही का होकर रह गया। जब तक विवाह नहीं हुआ था तब तक तो आना जाना प्राय लगा रहता था। विवाह के बाद उसकी व्यस्तता बढ़ गई तो आना जाना भी कम हो गया। मौसी भी कभी कभी लंदन आती जाती रहती थी। मौसी जब कभी अपनी ससुराल आती थी तो नहर भी अवश्य आती थी। एक बार गांव में अकाल पड़ा था, वह अकाल दूसरे वर्ष भी दोहरा गया। पूरे इलाके में हाहाकार मच गया। मौसी उन लोगों की हालत देखकर द्रवित हो गई, उदास हो गई। उसने अपनी ससुराल से सारा जमा अन्न मंगवाया और बाजार से सभी आवश्यकता अनुसार क्रय करवाया। तीसरे ही दिन से भंडार खुल गया। मौसी अपने गांव की ही नहीं बल्कि पूरे इलाके की आदर्श बेटी बन गई थी। नहर मतलब उसका मैका। मैं बर्लिन में ही था कि यहाँ बहुत कुछ घट गया। जीवन के सभी समीकरण उलट पुलट हो गए। मौसा अचानक हृदय गति रुक जाने के कारण, हार्ट अटैक, हृदय गति रुक जाना कारण चल बसे। मौसी का जीवन एकाएक ठहर सा गया। मौसा का अंतिम संस्कार दिलीप के आने के बाद संपन्न हुआ था। मौसा का श्राद्ध उनके गांव से जाकर संपन्न किया गया, उनके गांव में जाकर। वे लोग जब गांव से वापस आए तो दिलीप का रंग ढंग बदला हुआ था। वह पहले मौसा की पेंशन मौसी के नाम से ट्रांसफ़र करवाने लगा और लंदन ले जाने के लिए वीज़ा बनवाने के काम में लग गया। उसी के बहाने उसने मौसी से कई कागजातों पर हस्ताक्षर करवा लिए।
मौसी उसके कहे अनुसार बिना देखे सुने हस्ताक्षर करती रही। उसे भला अपने ही बेटे पर संदेह करने का कोई कारण नहीं नहीं भी था। जब तक वह कुछ समझ पाती, उसका ज़मीन मकान सब हाथ से निकल चुका था। दिलीप ने धोखे से उस मकान का सौदा आठ करोड़ रुपए में कर दिया था। मौसी को जब पता चला तो उसने एक बार विरोध तो किया, परंतु दिलीप ने यह कहकर चुप करा दिया कि जब तुम भी मेरे साथ लंदन में ही रहोगी तो फिर यहाँ इतनी बड़ी संपत्ति रखने का कोई औचित्य नहीं है। दिलीप ने लंदन यात्रा से पूर्व घर की लिखा पढ़ी समाप्त कर ली। घर की सारी संपत्ति औने पौने दानों में बेच डाली। मौसी अपनी सारी गृहस्थी नीलाम होते देखते रही। उसकी आंखों से आंसू पोंछने का समय किसी के पास नहीं था। वे तो रुपए सहेजने में व्यस्त थे। बाप का मरना दिलीप के लिए लॉटरी निकालने जैसा था। उसे लंदन में अपना ही घर खरीदने में आसानी हो जाने की प्रसन्नता थी। वह अपने प्रोजेक्ट पर काम कर रहा और मौसी पल पल उजड़ती रही। फिर लंदन यात्रा की तिथि भी आ गई। सभी लोग दो टैक्सियों में एयरपोर्ट पहुंचे। अंदर जाने के बाद मौसी को एक कुर्सी पर बिठाते हुए दिलीप ने कहा, तुम यहीं बैठो, हम लोग लगेज जांच और बोर्डिंग कराकर आते हैं। इमिग्रेशन के समय सब साथ हो जाएंगे। जब काफ़ी समय बीत गया तो उसे चिंता होने लगी कि बेटा बहू कहाँ चले गए, लगेज में कोई झंझट तो नहीं हो गया। वह उठकर अंदर गेट पर तैनात सिक्योरिटी के पास जाकर बोली, मेरा बेटा दिलीप मिश्रा लंदन के फ्लाइट में बोर्डिंग कराने गया था, मुझे यही बैठने बोला था, परंतु उसे गए बहुत देर हो चुकी है। वह कहाँ है, इसका पता कैसे चलेगा? आपका टिकट कहाँ है? सिक्योरिटी ने पूछा। मेरा भी टिकट उसके ही पास है। आपकी फ़्लाइट कौन सी है? ब्रिटिश एयरवेज। ठीक है, आप बैठिए, मैं पता लगाकर आता हूँ, कहकर वह अफसर बोर्डिंग काउंटर की ओर बढ़ जाता बढ़ गया। मौसी फिर उसी कुर्सी पर आकर बैठ गई। थोड़ी देर के बाद एक सिपाही आकर मौसी से बोला, मैडम, आपको हमारे सिक्योरिटी इंचार्ज अफसर ने ऑफिस में आकर बैठने को बुलाया है। ऐसा क्यों? मौसी ने आश्चर्य से कहा। मुझे पता नहीं, सिपाही बोला। मौसी का मन किसी अनहोनी आशंका से अकूला उठा। वह विदा होने लगी तो सिपाही ने पूछा, आपका लगेज कौन सा है? अब मौसी की नज़र पहली बार बगल में दूसरी ओर घुमाकर रखी एक ट्रॉली की ओर गई। उस पर मात्र उसका सामान इस प्रकार रखा था कि उसकी नज़र सहज रूप से उस पर नहीं पड़ी। वह सिपाही ट्रॉली चलाते हुए मौसी के साथ चल पड़ा। सिक्योरिटी ऑफिस में सात आठ अफसर जमा थे। सभी चिंतित दिखाई दे रहे थे। मौसी के प्रवेश करते ही वे सभी उठकर खड़े हो गए। मौसी को बहुत आश्चर्य हुआ कि उन लोगों को मेरा परिचय कैसे पता चल गया। मौसी के बैठने के बाद एक अफसर बोला, मैडम, मैं आपको एक दुख की बात बताने जा रहा हूँ। क्या हुआ? मौसी ने चिंता से आकुलते हुए पूछा। आपका बेटा आपको यही छोड़कर लंदन चला गया है, उसने आपका टिकट सरेंडर कर दिया है, वह अफसर बोला। इसका क्या अर्थ हुआ? मौसी ने अविश्वास और आश्चर्य से पूछा। मैम, आपके बेटे ने आपके साथ धोखा किया है, वह आपको यही बैठा कर लंदन चला गया। लंदन के लिए ब्रिटिश एयरवेज की फ़्लाइट को उड़े आधा घंटा हो चुका है। आज आप और कोई फ़्लाइट नहीं है, आपका टिकट भी सरेंडर हो चुका है, उस अफसर ने स्पष्ट करते हुए कहा। ऐसा कैसे होगा? ऐसा करने की उसे क्या ज़रूरत है? नहीं नहीं, आप लोगों को अवश्य ही धोखा हुआ। कौन बिलीव करेगा कि खुद का बेटा ऐसे, जन्म दिया हुआ बेटा ऐसे करेगा? तो वो थोड़ा आश्चर्यचकित हो गई, वो बिलीव नहीं कर पाई। आप लोग एक बार फिर अच्छी तरह पता लगाइए, मैं भारत सरकार के पूर्व वित्त सचिव की पत्नी हूँ। आप लोग इस तरह मुझे गलत सूचना नहीं दे सकते। आप लोग फिर पता लगाइए। मेरा तो घर भी बेच दिया गया है मेरे बेटे ने, फिर मुझे यहाँ कैसे छोड़ सकता है? मौसी बहुत अप्रत्याशित व्यवहार करने लगी थी और हाफने लगी थी। मौसी कुछ नहीं बोल रही थी। मौसी को चुप देख के वे लोग भी चुप हो गए। थोड़ी देर बाद सभी अफसरों को सतर्क होते देख मौसी समझ गई कि आईजी साहब आ गए। आईजी साहब ने आते ही हाथ जोड़कर मौसी को प्रणाम किया और बोले, मैडम मेरा नाम है अमित गर्ग। मिश्रा सर जब इंडस्ट्री विभाग में थे तो मैं उनके अधीन कार्य कर चुका था, उनके अंडर, अधीन मतलब अंडर। मिश्रा सर का बहुत उपकार है इस विभाग पर, मुझे सब कुछ पता चल चुका है। आपका आदेश हो तो दिलीप को हम लोग लंदन एयरपोर्ट पर ही रोक लेने का प्रबंध कर सकते हैं। देखो उनको पूछा भी क्या हम अरेस्ट कर सकते हैं आपको बेटे को, क्या आपको आपके साथ उसने धोखा किया, बट वो माँ है। तो she said, Garg साहब को देखते ही मौसी उन्हें पहचान गई थी, परंतु चुप ही रही। बहुत आग्रह करने पर वह बोली, मैं किसी अच्छे वृद्धाश्रम में जाना चाहती हूँ, आप लोग यदि उसमें मेरी सहायता कर दे तो बड़ा उपकार होगा। गर्ग साहब ने अपने वचन का पालन किया। उन्होंने ही मौसी को इस मातेश्वरी वृद्धाश्रम में व्यवस्था करा दी थी। आईएएस एसोसिएशन ने भारत से लेकर इंग्लैंड तक हंगामा खड़ा कर दिया। मीडिया ने भी भारत की स्त्रियों और वृद्धों की दुर्दशा पर लगातार समाचार प्रसारित किए तथा बहस करवाई। इतने बड़े पदाधिकारी की विधवा के साथ यदि बेटा ऐसा व्यवहार कर सकता है तो दूसरों की क्या हालत होगी। घर का खरीदार घर वापस करने और दिलीप सारा मूल्य वापस करने को तैयार हो गया। अंततः कुछ भी हो नहीं सका क्योंकि मौसी कुछ करने को तैयार नहीं हुई। बहुत बड़ा इशू हो जाता था, सब लोग मौसी को सहायता करने के लिए तैयार थे। जो घर ने खरीदा वो वापस घर देने को तैयार था, दिलीप को वापस पूरा पैसा देने को तैयार था, सब कुछ हो रहा था। बट मौसी बोल रही थी कि नहीं, मुझे ये सब कुछ अभी एक्सेप्ट करना है। दिलीप और उसके परिवार का मुँह देखने के लिए मौसी कदापि तैयार नहीं हुई। वह बहुत छटपटाया, बहुत गिड़गिड़ाया, परंतु मौसी टस से मस नहीं हुई। उसने मेरे पास भी बहुत पैरवी की, परंतु कोई लाभ नहीं हुआ। दिलीप को पश्चाताप हुआ कि नहीं, यह तो मैं नहीं बता नहीं सकता, परंतु वह लोक लज्जा से ढक अवश्य गया था। उसके बाद मैं प्रयास करने लगा कि इतनी बड़ी घटना के बाद भी मौसी का विश्वास जीवन के प्रति बचा रहे।
फिर प्रत्येक रविवार के पत्नी के साथ मौसी से मिलने लगा, आने लगा था। प्रत्येक भेंट में मौसी एक सोहर अवश्य गाती थी और गाते गाते रोने लगती थी। सोहर गाती थी, ललना रे एही लेल होरीला, जन्म लेल वंश के तारल रे, ललना रे नारी जन्म कृतार्थ बांझी पद छूटल रे, ललना रे सासू मोरा उठल नचियते ननदी गबई तेरे, ललना रे कौन महाव्रत ठानल पुत्र हमार पावत रे पाओल रे। मेरी पत्नी भी मौसी के संग सोहर गाने और रोने में मौसी का साथ देती थी। मैं भावुक होकर बगीचे की ओर निकल जाता था। आज जब उस अध्याय का अवसान हो गया है, मौसी लगभग सात वर्ष इस आश्रम में बिताकर आज संसार से चली गई है। इस अवधि में वह एक दिन भी चाह चार दीवारी चार दीवारी के बाहर नहीं गई। एक बार जो अंदर अंदर आई तो आज अब उसका मतलब वो जैसे बोली थी कि मेरी डेड बॉडी यहाँ से चली जाएगी। ट्रस्ट के सचिव ने मुझे एक लिफाफा देते हुए कहा, गंगा मैडम दाह संस्कार करने का अधिकार आपको देकर गई है, शेष आप इस लिफाफे को खोलकर पढ़ लिखिए पढ़ लीजिए। <coughs> लिफाफे में दो पन्ने का पत्र था और बिना तिथि का चेक था। वह चेक मेरे नाम से था जो अपने श्राद्ध के खर्च के लिए उसने दिया था। What a great lady, उसने अपना श्राद्ध का खर्च पूरा तैयारी करके गई थी। पत्र में अंत में मौसी ने लिखा था, अपनी कोख का जाया बेटा मुझे जिंदा ही मारकर विदेश भाग गया और तुमने अंत तक मेरा साथ दिया। तुम्हें देखकर सदा मेरा विश्वास जीवित रहता है कि सभी संतानें एक जैसी नहीं होती है। इसी विश्वास के सहारे इस संसार से जा रही हूँ कि जब तक एक भी सपूत संसार में रहेगा तब माएँ हजार कष्ट सहकर भी संतान को जन्म देती रहेंगी और संता संसार चलता रहेगा। इसका श्रेय माँ और सपूत दोनों को है। तुम्हारे जैसा पुत्र भगवान सबको दे। इन पंक्तियों को पढ़कर मैं अपने आप को और अधिक नहीं रोक सका। मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। मेरी पत्नी भी फूट फूट कर रो पड़ी। वह रोते रोते गाने भी लली ला, गाने लगी कि ललना रे एही लेल होरी ला, जन्म लेल वंश के तारल रे। आ, रक्त संबंध कहानी संग्रह से है, अ वेरी इमोशनल कहानी। और बच्चों ये मतलब कहानी के जैसा मत लो, एक्चुअली माँ बाप जो है भगवान के ही रूप होते हैं। जैसे बचपन से पढ़ाया जाता है कि भगवान हर जगह पे नहीं जाते हो तो माँ बाप के रूप में हमको भेजते हैं। और हम लोग क्या करते हैं, तो ये उम्र आपकी जो एज है, ये एज में आपको माँ बाप दुश्मन जैसे लगते हैं, आप उनको फटकारते हैं, बुरा भला कहते हैं, आवाज़ ज़ोर से कहते करते हैं। ये बस दो चार साल, फिर उसके बाद आपको अहमियत आती है कि आपके माँ बाप ने क्या किया। हम कुछ देना बनता है ना, ये तीन लोग हमका हम बिल्कुल भी उनको कभी कुछ दे नहीं पाते, कंप्लीट रूप से नहीं दे पाते। एक हमारे माँ बाप, एक हमारे सोल्जर्स और तीसरे होते हैं फार्मर्स। इन, इनको कितना भी करो, हम लोग इनको मतलब हमेशा देने वालों के लाइन में ही रहते हैं, तो इनको कभी मत भूलो ये तीनों। और सबसे पहले अपने माँ बाप को इनको अंतर मत दो, because इनको इनको अंतर देना मतलब अपने लाइफ को हमारी हाथों से अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार लेना। तो आपको सोचना है कि आपको अपनी लाइफ आशीर्वाद स्वरूप आगे बढ़ाना है या श्राप स्वरूप आगे बढ़ाना है। आप इतने समझदार हो तो आप समझ सकते हो। वेरी ब्यूटीफुल इमोशनली स्टोरी है और बहुत सीख मिलती है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको दिलीप नहीं बनना है। बस अभी नेक्स्ट, टस से मस न होना, अपनी बात पर अटल रहना, सॉरी अवाक चुप कुछ न बोलना, नहर मायका पीहर, औने पौने दानों में कम दानों में, अकुलना व्याकुल होना, पैरवी समर्थन में स्पष्टीकरण देना, अभिशप्त शापित जिसका कोई शाप मिल गया है, क्रय खरीदना, सहेजना मतलब बटोरना, अच्छी तरह से समेट कर रखना, अप्रत्याशित अनपेक्षित, होरीला मतलब बेटा और नवजात शिशु, टस से मस न होना, अपनी बात पर अटल रहना, द्रवित हो जाना, मन में करुणा उत्पन्न होना, हाहाकार मचाना, कोहराम मचाना, चल बसना, मृत्यु होना। तो मौसा अचानक चले गए, चल बसे तो क्या हुआ, दिलीप पूछे लंदन चला गया, तो उसके आंसर जो है वो मेरे आ, वीडियो के बाद आपको मिल जाएंगे।